Now sulphide, sulphur वाले हमारे पास चार हैं, sulphide, sulphite, sulphate and thiosulphate. तो sulphide का टेस्ट करते हैं सबसे पहले। अगर sulphide है तो वही एच टू एस ओ फोर से ट्रीट कराओ, एन ए टू एस कोई भी sulphide लिख देंगे, एच टू एस ओ फोर, तो reaction H two, N A two S O four plus H two S, H two S gas release होती है। अब H two S gas release हुई तो पता नहीं चलेगा, स्मेल से कई बार आइडिया नहीं होता है हमें, तो हम लेड एसीटेट का पेपर रखेंगे। लेड एसीटेट पेपर मतलब एक फिल्टर पेपर ले लेते हैं, उसको लेड एसीटेट के सॉल्यूशन में डिप करके और जिस टेस्ट ट्यूब में ये रिएक्शन तुमने कराई है उसके माउथ, उसके ऊपर रख देते हैं इसको, लेड एसीटेट पेपर को। तो अगर H two S gas release होगी तो वो उस लेड एसीटेट पेपर से रिएक्ट करेगी और उसको ब्लैक कर देगी। ब्लैक क्यों करेगी? क्योंकि वो लेड sulphide बना लेती है जो ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। मतलब वो रिएक्शन आगे दिखाई हुई है, H two S O, H two S plus lead acetate paper में लेड एसीटेट लगा हुआ है और ये P B S lead sulphide बनाता है जो ब्लैक कलर का पीपीटी है, और ये एसिटिक एसिड अलग से। तो ब्लैक कलर का अगर पीपीटी बन जाए या ब्लैक कलर का हमारा पेपर हो जाए तो मतलब sulphide प्रेजेंट था। नेक्स्ट लेड एसीटेट टेस्ट, फिर से same to same sodium sulphide, अगर sulphide है लेड एसीटेट सॉल्यूशन में डायरेक्ट डाल दो उसको तो सीधा पूरा पीबीएस बन जाएगा, लेड sulphide पीबीएस यहाँ से, और ये सोडियम एसीटेट अलग। तो ब्लैक पीपीटी अगर बन जाए तो भी sulphide है। तो ये दो भी बहुत हैं टेस्ट। एक और तीसरा टेस्ट है sodium nitroprusside test. Sodium sulphide ले लिया, सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड, ये याद रखना formula very important, sodium nitroprusside solution formula N A two, अंदर क्या है iron F E C N five N O, ये इसके साथ रिएक्ट करके देखो N A two, N A two, N A four, F E C N five as it is है, N O as it is है, ये जो sulphide है ये वाला, ये यहाँ एन ओ एस बना देता है। ये पिंक और वॉयलेट कलर का कंपाउंड है, मतलब अगर सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड सॉल्यूशन लेना है तुमने लैब से और अपने सोडा एक्सट्रैक्ट में उसको डाल देना है, या सोडा एक्सट्रैक्ट को उसमें थोड़ा सा डाल दो, तो अगर पिंक कलर का बन जाए तो भी sulphide प्रेजेंट है। तो ये तीन टेस्ट है, इनमें से कोई दो तुम कर सकते हो। नेक्स्ट, नेक्स्ट है sulphite. अगर sulphite है तो N A two S O three कोई भी sulphite लिख लो, dilute H two S O four से रिएक्शन कराई, N A two S O four बनेगा, S O two gas release होती है और एच टू ओ। sulphide में कौन सी गैस रिलीज हो रही थी? एच टू एस। यहाँ कौन सी रिलीज हो रही है? S O two. S O two gas evolve होती है, वो बबल्स तुम्हें नजर आएंगे, तो sulphite में भी प्रेजेंट। तो इससे आइडिया नहीं लगता तो एक और टेस्ट करते हैं, that is barium chloride test. Barium chloride solution बना पड़ा होता है लैब में, वो तुमने डालना है अपने सोडा एक्सट्रैक्ट के अंदर।
तो बेरियम सल्फाइट बन जाएगा अगर सल्फाइट हुआ तो, और टू एन ए सी एल। तो जो बेरियम सल्फाइट है वो वाइट कलर के पीपीटी होते हैं, तो हमें अगर वाइट कलर के पीपीटी मिलते हैं तो मतलब हमारे साल्ट के अंदर सल्फाइट था। फर्दर क्या करते हैं हम, उस सॉल्यूशन में अगर ये पीपीटी बन जाए एचसीएल डाल के देखते हैं। एचसीएल डालने पर क्या होता है, बेरियम, बेरियम क्लोराइड फिर से बना, SO2 गैस रिलीज होती है, H2O। तो अगर एचसीएल डालने पर कोई गैस रिलीज हो रही है, बबल्स तुम्हें नजर आ रहे हैं, तो भी क्या था, Na2SO3। तो ये दो टेस्ट याद कर सकते हो, और भी मैंने लिखे हुए हैं, देख सकते हो। Iodine solution test, iodine solution डाल दिया तो Na2SO3 plus I2 plus water, तो Na2SO4 बनता है, 2HI। ये कलरलेस गैस रिलीज होती है, इस टेस्ट से इतना आइडिया नहीं लगता, जस्ट आप देख सकते हो इसको। SO3 2 negative also decolorizes acidified solution of KMnO4। ये रिएक्शन बार बार आएगी तो इसको याद रखना, तुमने करी भी हुई है फर्स्ट ईयर में। KMnO4 का solution potassium permanganate purple colour वाला सॉल्यूशन है, वो एसिडिक सॉल्यूशन में बनाया गया है, तो ये कंप्लीट रिएक्शन है इसकी। Two K M N O four plus three H two S O four gives K two S O four plus two M N S O four plus three water plus five nascent oxygen. तो अगर सल्फाइट है तो ये जो ऑक्सीजन रिलीज होती है वो इससे रिएक्शन करके Na2SO4 बना देती है। तो आपको पहले दो टेस्ट इनमें से याद करने जरूरी हैं, ए बी सी डी कौन कौन से थे। ए, ये first dilute H two S O four वाला और दूसरा barium chloride test, that's it. Now sulphate.